नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है MD2 READER PUBLICATION। तो फ्रेंड्स, HARYANA GK QUIZ और मॉक टेस्ट की सीरीज चली हुई है, उसका आठवां पार्ट है और लगातार बहुत बढ़िया ये हमारी सीरीज चल रही है। आपकी आगामी परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए अच्छा प्यार सपोर्ट आप दे रहे हैं, इसको ऐसे ही बनाए रखिए और चीज़ों को शेयर किया करें सर। जो हमारी पिछली वीडियोज़ है उनकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया हुआ है। जिस भाई ने अभी तक हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी है, जो डेली जीके क्विज और मॉक टेस्ट होता है, सात वीडियो वो देख सकते हैं। और एक प्लेलिस्ट और बनी हुई है HARYANA GK previous year question paper की, सत्तर अस्सी वीडियो है, वो भी आप देख सकते हैं। तो चलिए आज की ये जो क्विज है इसको स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन ले लेते हैं, नूह किस जिले में आता है? नूह आप सभी जानते हैं, नूह हमारा मेवात ज़िले के अंदर आता है। और अगर मैं इसके बारे में डिटेल से बात करूं कि भाई जो नूह या फिर मेवात जो हमारा ज़िला बना था वो कब बना था, दो अक्टूबर दो हज़ार चार को। उस समय के तत्कालीन मुख्यमंत्री ओम प्रकाश चौटाला ने राष्ट्रपति महात्मा गांधी और स्वर्गीय प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की जयंती पर उस समय जो मेवात को है बीसवें ज़िले के रूप में घोषित किया था, बीसवें ज़िले के रूप में घोषित किया था। इक्कीसवां हमारा कौन सा था? पलवल था। बाईसवां हमारा कौन सा है? चरखी दादरी है, ठीक है, चरखी दादरी। ये ये चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। अगर मेवात का मुख्यालय पूछ लिया जाए कहाँ पर है, तो वो नूह जिले में है। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने चार अगस्त दो हज़ार पंद्रह को चंडीगढ़ में कौन सी योजना की शुरुआत की थी? तो फ्रेंड्स ये योजना थी थारी पेंशन थारे पास योजना, चार अगस्त दो हज़ार पंद्रह को उस समय के तत्कालीन मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने चंडीगढ़ से इसकी शुरुआत की थी। अगला प्रश्न है, राव बहादुर, राव बहादुर खिताब या राव बहादुर की जो उपाधि थी वो किसको दी गई थी या किसे प्राप्त हुई? वो सर छोटू राम को। इनको रहबर ए आजम के नाम से भी जाना जाता था। ये प्रश्न भी आ सकता है, रहबर ए आजम, रहबर ए आजम और किसानों के मसीहा के नाम से भी जो है सर छोटू राम को जाना जाता था। ये जो है रोहतक ज़िले से संबंध रखते थे। गढ़ी सांपला, रोहतक के गढ़ी सांपला गांव में इनका जन्म हुआ था। जन्म कब हुआ? इनका जन्म चौबीस नवंबर अठारह सौ इक्यासी ईस्वी को रोहतक के गढ़ी सांपला गांव में हुआ। इनके पिता का नाम सुखी राम था और इनकी माता का नाम है सीरिया देवी था। दस साल की एज में यानी कि उन्नीस सौ माफ़ कीजिए अठारह सौ इक्यानवे में इन्होंने प्राइमरी में एडमिशन लिया। और ये क्वेश्चन भी पूछा जाता, कानून की शिक्षा इन्होंने कहाँ से प्राप्त की? तो कानून की शिक्षा इन्होंने दो उन्नीस सौ दस में आगरा से की थी, ठीक है। और उन्नीस सौ पाँच में सेंट स्टीफन कॉलेज से इन्होंने दिल्ली से संस्कृत में स्नातक यानी ग्रेजुएशन किया। तो ये चीज़ें हैं जो आप ध्यान रखेंगे सर छोटू राम के बारे में। अगला प्रश्न है वो भी देख लेते हैं, कल्पना चावला की मृत्यु अंतरिक्ष मिशन में कब हुई? इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे, ट्रिक बता रहा हूँ। वन ट्रिक बता रहा हूँ जी, वन टू थ्री, वन एक फरवरी एक हो गया, दो से दूसरा महीना फरवरी का, तो एक फरवरी 2003, तो ये आपका आंसर इसमें सही रहेगा। तो कल्पना चावला की मृत्यु जो हुई थी एक फरवरी 2003 को हुई थी। और इसके बारे में अगर मैं आपको डिटेल में बताऊं, इनका जन्म कब हुआ, इनका जन्म जुलाई जुलाई 1961 में इनका जन्म है करनाल में हुआ था। एक जुलाई एक जुलाई 1961 को इनका जन्म है करनाल में हुआ था। इस चीज़ का भी आप जो है ध्यान रखेंगे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। वर्ष 2012 में लंदन ओलंपिक में साइना नेहवाल ने कौन सा पदक जीता था? तो साइना नेहवाल ने लंदन ओलंपिक 2012 में कांस्य पदक जीता था। इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है वंदे मातरम, वंदे मातरम जो योजना है उसका संबंध किससे है? तो फ्रेंड्स वंदे मातरम योजना का जो संबंध ऑप्शन ए सैनिकों से, ऑप्शन बी किसानों से, ऑप्शन सी महिलाओं से, ऑप्शन डी स्वतंत्रता सेनानियों से। तो यहाँ पर जितने भी मेरे साथी हैं ज़्यादातर इसका आंसर या तो ए देंगे या इसका आंसर डी देंगे, लेकिन वंदे मातरम जो योजना है इसका संबंध हमारा महिलाओं से है, तो इसका आंसर ये रहेगा सी सही रहेगा, ना ए सही है ना डी सही है। ठीक है, इसकी शुरुआत कब हुई थी वंदे मातरम योजना की? 9 फरवरी 2004 को वंदे मातरम योजना की शुरुआत हुई थी। इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। लाहौर में उच्च न्यायालय की स्थापना किस अधिनियम के तहत हुई थी? जी ओ आई यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अधिनियम 1919, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अधिनियम 1915, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अधिनियम 1935, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस। तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1919। इसमें इसके तहत ही जो है लाहौर में उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, फिरोज शाह तुगलक ने कौन से शहर की स्थापना की थी? फिरोज शाह तुगलक ने हिसार, कौन से शहर की फ्रेंड्स? फिरोज शाह तुगलक ने हिसार शहर की स्थापना की थी। अगर इसके बारे में बात करूं कब इसकी स्थापना हुई थी? तेरह सौ तेरह सौ चौवन ईस्वी में जो है हमारे हिसार शहर की तुगलक वंश के सुल्तान थे फिरोज शाह तुगलक, इन्होंने की थी। और ये जो आपका जो है शहर है हिसार, इसके चारों ओर इसके चार द्वार थे। एक द्वार को हम दिल्ली गेट, एक को मोरी गेट, एक को नागौरी गेट और एक को तलाकी गेट कहा जाता था। प्रारंभ में इसका नाम था हिसारे फिरोजा, और हिसारे फिरोजा का अर्थ होता है फिरोज का दुर्ग। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। फजल अली आयोग की रिपोर्ट कब प्रस्तुत हुई? फजल अली आयोग की रिपोर्ट कब प्रस्तुत हुई? फजल अली आयोग की रिपोर्ट 1956 में, 1956 में जो है इसकी रिपोर्ट प्रस्तुत हुई थी। उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को भारत सरकार ने भाषा तथा संतुति के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन करने हेतु सैयद फजल अली के सभापतित्व में एक आयोग का गठन किया था। तो अगर ये पूछ लिया जाए फजल अली आयोग का गठन कब हुआ, तो उनतीस दिसंबर उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन।
रिपोर्ट 1956 में तीन साल के बाद गठन के, इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। अलग अलग चीज़ें दोनों। Haryana का अधिकांश भाग निम्न में से किस मृदा का जो है प्राधान्य का है? यानी कि कहने का अर्थ है कि Haryana में सबसे ज़्यादा मृदा कौन सी पाई जाती है? मछली या फिर कहिए मच्छारी मृदा, दूसरी मरुस्थली मृदा, तीसरी रेतली दोमटी मृदा, चौथी आपकी डी है दुमटी मृदा या डोमती मृदा। तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी है, रेतीली दोमटी मृदा Haryana में सबसे ज़्यादा पाई जाती है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। देवी शंकर प्रभाकर, मैं पहले भी इसके बारे में आपको बता चुका हूँ, ये सिनेमा से संबंध रखते हैं, सिनेमा से ये संबंध रखते हैं देवी शंकर प्रभाकर। और अगर मैं बात करूं Haryana के सबसे पहले फिल्म निर्माता देवी शंकर प्रभाकर, ठीक है, निर्माता देवी शंकर प्रभाकर, निर्देशक आनंद कुमार, और सबसे ज़्यादा फिल्मों के निर्माता भी देवी शंकर प्रभाकर। इन चीज़ का आप ध्यान रखें, पहले सबसे पहले फिल्म निर्माता और सबसे ज़्यादा फिल्मों के निर, निर्माता देवी शंकर प्रभाकर, निर्देशक आनंद कुमार रहेंगे, ठीक है। और Haryana की सबसे ज़्यादा फिल्मों के निर्देशक वो आपके जयंत प्रभाकर रहेंगे, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। अगला प्रश्न है, राजधानी सिटी चंडीगढ़ का नाम व्युत्पन्न हुआ था। तो फ्रेंड्स ये चंडी मंदिर से, चंडी मंदिर से जो है राजधानी चंडीगढ़ का नाम व्युत्पन्न हुआ था। और फ्रांस के जो वास्तुकार थे ली कार्बुजियर, उन्होंने जो है इसका मैप बनाया था। इस चीज़ का भी आप ध्यान रखेंगे। इसे सिटी ऑफ ब्यूटीफुल भी कहा जाता था, सिटी ब्यूटीफुल इसको कहा जाता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, सही सुमेलित करना है आपको, सही सुमेलित करना है। तो बड़खल झील हमारी फरीदाबाद बिल्कुल सही है। भिंडावास और खापड़वास जो वन्यजीव अभ्यारण्य वो हमारे कहाँ पर स्थित है जी? वो हमारे झज्जर के अंदर स्थित है। तो ये यहाँ पर कुरुक्षेत्र बी ऑप्शन गलत है। ब्रह्म सरोवर कुरुक्षेत्र के अंदर है, ये भी आपका गलत है। और अगर मैं बात करूँ इसके अलावा जो एक दमदमा झील है, दमदमा झील आपकी गुरुग्राम के अंदर स्थित है। तो यहाँ पर हमारा जो सही आंसर है वो ऑप्शन है बड़खल झील फरीदाबाद के अंदर स्थित है। इसकी इसी प्रकार आगे बढ़ चलते हैं। मराठों एवं अहमद शाह अब्दाली के बीच Haryana में कौन सा युद्ध लड़ा गया था? तो मराठे और अहमद शाह अब्दाली के बीच Haryana में पानीपत की तीसरी लड़ाई, पानीपत की तीसरी लड़ाई हुई थी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण। अगर तीसरी लड़ाई कब हुई ये पूछ लिया जाए, सत्रह सौ इकसठ में हुई थी। दूसरी पंद्रह सौ छप्पन में हुई थी, पहली पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में हुई थी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। काफ़ी एक बार शेयर करें भाई, सभी भाई शेयर करें जितने भी जुड़े हुए हैं ना सर, शेयर नहीं करते आप, मेरी शिकायत है। प्लीज़ और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट, साथ जोड़ के चीज़ों को शेयर करें तभी मज़ा आएगा। लगातार जो ये आपके क्विज और मॉक टेस्ट चलते रहेंगे, लेकिन तब चलेंगे सर तब आप शेयर करेंगे चीज़ों को। आपकी जो फेसबुक आई, जो आपकी आईडी है वहाँ पर शेयर कीजिए, फेसबुक की स्टोरी पर, इंस्टा पे शेयर कीजिए, इंस्टा की स्टोरी पर, व्हाट्सअप स्टेटस पे लगाइए, आपके फ़ोन में जितने व्हाट्सअप ग्रुप हैं उनमें शेयर कीजिए। इसके अलावा आप टेलीग्राम भी यूज़ करते हैं, टेलीग्राम में जो ग्रुप है वहाँ पर लिंक को शेयर कीजिए और हमारा साथ दीजिए। अगला प्रश्न है, Haryana के किस जिले में सरसों की सर्वाधिक खेती होती है? तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर है Haryana के, माफ़ कीजिए, सर्वाधिक जो सरसों की खेती है वो Haryana के भिवानी जिले के अंदर होती है, महेंद्रगढ़ के अंदर नहीं होती। भिवानी के अंदर जो है सरसों की सबसे ज़्यादा खेती होती है। अगर मैं महेंद्रगढ़ की बात करूं तो महेंद्रगढ़ में सबसे ज़्यादा बाजरा होता है, बाजरा बाजरा सबसे ज़्यादा महेंद्रगढ़ में। सोनीपत सबसे ज़्यादा खुम्बी उत्पादन में अग्रणी है, पहले नंबर पर। इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार से आगे बढ़ चलते हैं। अगला जो हमारा प्रश्न है, कानौड़ का किला। कानौड़ का किला हमारा किस नगर में स्थित है? कानौड़ का किला हमारा महेंद्रगढ़ के अंदर स्थित है। जिले महेंद्रगढ़ के केंद्र स्थान नारनौल की गणना प्राचीन तथा ऐतिहासिक प्रसिद्ध नगर के बीच में की जाती है। नारनौल महर्षि च्यवन की तपस्थली माना जाता है। इसे नंदीग्राम के नाम से भी जाना जाता था। नारनौल का प्राचीन नाम क्या है? नंदीग्राम। ठीक है, इसी स्थान को हम ना, नाहरनौल तथा सिंहों का डहर के नाम से भी जानते हैं। इस नगर का नाम नारनौल पड़ा। कनौडिया ब्राह्मणों द्वारा आबाद किए जाने की वजह से महेंद्र पहले महेंद्रगढ़ पहले कानौड़ के नाम से जाना जाता था। बाबर के समय इसे मलिक महदूद खान ने बसाया था। तो कानौड़ का किला महेंद्रगढ़ को जाना जाता है। अगला प्रश्न है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इससे पहले फिर बता देता हूँ, नंदीग्राम किसे कहा जाता था या सिंहों का डहर किसे कहा जाता था? ये नारनौल को कहा जाता था। और महेंद्रगढ़ जिले का मुख्यालय नारनौल के अंदर स्थित है। और महर्षि च्यवन की तपस्थली भी आपका नारनौल को कहा जाता है। Haryana का सबसे कम साक्षरता वाला जिला आप सभी जानते हैं, मेवात सबसे कम साक्षरता वाला जिला। सबसे ज़्यादा साक्षरता Haryana के अंदर गुड़गांव जिले के अंदर है। इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। ये हो गया सबसे कम मेवात। और अगर मैं बात करूं भारत की साक्षरता दर कितनी है, तो भारत की जो साक्षरता दर है वो 74.04 2011 के अनुसार और Haryana की 75.6 है। और सबसे कम हमारी कहाँ पे है? मेवात में। मेवात की कितनी है? 54.08%। इन चीज़ों का आप ध्यान रखें। सबसे ज़्यादा हमारी गुड़गांव के अंदर 84.70। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार अगला प्रश्न है हमारा, Haryana के गठन के समय यहाँ कितने जिले थे? इजी है, सात जिले थे, सभी को पता है, ठीक है। लेकिन वो सात कौन कौन से थे? गुरुग्राम, हिसार, रोहतक, करनाल, जींद और अंबाला। इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। बीजिंग ओलंपिक 2008 में मुक्केबाजी में किस खिलाड़ी ने कांस्य पदक जीता था या कांस्य पदक मिला था? तो विजेंद्र सिंह फ्रेंड्स इसका सही आंसर रहेगा, विजेंद्र सिंह। और ये कहाँ के रहने वाले हैं? ये भिवानी के रहने वाले हैं। और भिवानी को बॉक्सिंग का पावर हाउस के नाम से भी जाना जाता है। इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। और अगर विजेंद्र सिंह के पिता के नाम की बात करूँ मैं तो महिपाल सिंह।
विजेंद्र सिंह के पिता का नाम महिपाल सिंह, इनकी माता का नाम जो है कृष्णा देवी रहा है। इन्होंने 2006 में बीए की शिक्षा रोहतक यानी कि एमडी यूनिवर्सिटी से की थी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारा कोस मीनार, शायद यस सर, कोस मीनारों का निर्माण किसने करवाया था? तो कोस मीनारों का जो निर्माण है वो हमारा शेरशाह सूरी ने करवाया था, जिसने उस समय का एन एच वन, जिसे शेरशाह सूरी मार्ग भी कहा जाता था। ठीक है, तो कोस मीनारों का निर्माण शेरशाह सूरी ने करवाया। अगला प्रश्न है हमारा, Haryana के मध्य में स्थित हृदय Haryana कौन सा नगर है? तो फ्रेंड जींद इसका सही आंसर रहेगा, ऑप्शन ए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। महत्वपूर्ण प्रश्न है, Haryana संवाद पत्रिका का संबंध किस विभाग से? सूचना एवं लोक संपर्क, कृषि, साहित्य अकादमी, उद्योग। तो फ्रेंड्स सूचना एवं लोक संपर्क इसका सही आंसर रहेगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। जिला महेंद्रगढ़ में कौन सा खनिज पदार्थ पाया जाता है? Haryana के अंदर सबसे ज़्यादा खनिज पदार्थ महेंद्रगढ़ के अंदर पाए जाते हैं। तो चूना पत्थर, कैल्साइट और तांबा तीनों ही महेंद्रगढ़ के अंदर पाए जाते हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा उपरोक्त सभी रहेगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा विधानसभा क्षेत्र अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित नहीं है? टोटल हमारे नब्बे विधानसभा क्षेत्र हैं, नब्बे प्लस एक मनोनीत किया जाता है, जिसमें से सत्रह हमारे रिजर्व्ड हैं। ठीक है, तो इसमें पूछा है अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित नहीं है, यानी कि तीन इसमें आरक्षित दिए हुए हैं, एक जो आरक्षित नहीं है वो दिया हुआ है। तो इसका जो फ्रेंड सही आंसर है वो है नारनौल। नारनौल आरक्षित नहीं है, बाकी बावल, झज्जर, पटौदी तीनों ही आरक्षित हैं। टोटल नब्बे में से हमारे सत्रह आरक्षित सीटें हैं विधानसभा की, लोकसभा की दो हैं। इस चीज़ का भी आप ध्यान रखेंगे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं और आज का लास्ट प्रश्न है, फिर रिक्वेस्ट कराऊं शेयर किए चीज़ों को। बुनकरों का शहर के रूप में Haryana का कौन सा शहर विख्यात है? बुनकरों के शहर के नाम से पानीपत हमारा विख्यात है, इस चीज़ का भी आप ध्यान रखेंगे। ठीक है, और सब जो हमारे कंबल हैं जो सैनिकों के लिए बनाए जाते हैं उसका अस्सी प्रतिशत हमें पानीपत से ही मिलता है। इसको हथकरघों का शहर भी कहा जाता है। अगले प्रश्न, तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। I hope काफ़ी अच्छी वीडियो लगी होगी। रेगुलर अपडेट के लिए keep watching, keep supporting your own YouTube channel MD2 Reader publication. Thank you very much.